छिंदवाड़ा में कल शाम हुई अचानक तेज बारिश के कारण मंडियों में रखा हुआ किसानों का हजारों टन अनाज भीग कर बर्बाद हो गया है। कल शाम को हुई अचानक बारिश से मंडी में अव्यवस्थाओं की पोल खुल गई है। मंडी में बनाए गए शेडों में हमेशा व्यापारियों का अनाज रखा रहता है, जिसको तय समय सीमा में नहीं उठाया जाता, जिसके कारण शेड में जगह खाली नहीं रहती और इस वजह से किसानों को खुले में अनाज रखना पड़ता है।
ऐसे में किसी भी आपदा के आने पर नुकसान किसानों का ही होता है। ऐसा ही कुछ नज़ारा छिंदवाड़ा मंडी में आज फिर देखने में आया। यहाँ जहाँ खुले में भंडारित किया हुआ किसानों का अनाज अचानक बारिश हो जाने से पूरी तरह से पानी में भीग गया। मंडी में रखा हुआ करीब पचास हजार टन मक्का, सोयाबीन और गेहूं इस बारिश में बर्बाद हो गया है। इससे भीगे हुए अनाज का किसान को उचित मूल्य भी नहीं मिल पाएगा। छिंदवाड़ा मंडी में समय से बोली न लगने के कारण वहां अनाज की मात्रा बहुत ज्यादा थी और आज भी नीलामी शुरू होने वाली थी। इसके पूर्व ही यह अनाज पानी में भीग गया, जिससे किसानों को भारी नुकसान हुआ है। गौरतलब है कि इसके पूर्व भी इन मंडियों में लापरवाही और अनियमितताओं की खबरें कई बार सामने आ चुकी है और इसके पहले भी लाखों टन अनाज बर्बाद हो चुका है। पिछली बार की बारिश में लाखों टन गेहूं और मक्का की बर्बादी के बाद मंडी प्रशासन ने यह आश्वासन दिया था कि अब किसानों का अनाज खुले में नहीं रखा जाएगा, लेकिन उसके बावजूद भी मंडी प्रशासन किसानों की तरफ ध्यान नहीं देता है, जिसका खामियाजा किसानों को हर बार भुगतना पड़ता है। छिंदवाड़ा से BCN news के लिए शेखर राजपूत की रिपोर्ट।